पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया का एक नारा है कि हर मजलूम हमारा है, साथ ही साथ दूसरा भी हमारा एक नारा है कि हमको छेड़ो मत, हमको छेड़ेंगे तो हम छोड़ेंगे नहीं। ये बात याद रखना।
छेड़ोगे तो छोड़ेंगे नहीं, ये खुले आसमान के नीचे धमकी देने वाला शख्स महाराष्ट्र में PFI का अध्यक्ष मतीन शेखानी है, जिसकी जुबां पर जहर है, जिसको ना कानून का खौफ है और ना ही कानून पर विश्वास। तभी तो खुलेआम धमकी दी गई। आपको याद होगा राजस्थान का करौली, जब हिंसा में PFI का नाम सामने आया था। मतीन शेखानी ने क्या कहा है हम आपको बताते हैं। महाराष्ट्र में इस वक्त लाउड स्पीकर पर बवाल है। मस्जिदों से लाउड स्पीकर हटाने को लेकर मचे बवाल के बीच PFI की चेतावनी सामने आई है, जिसे आपको जरूर सुननी चाहिए।
को सिचुएशन को कुछ लोग माहौल खराब करना चाह रहे हैं, कुछ लोगों को अजान से तकलीफ हो रही है, कुछ लोगों को भोंगों से तकलीफ हो रही है, कुछ लोगों को हमारे मदरसे और मस्जिद से तकलीफ हो रही है। मैं उनको एक ही मैसेज देना चाहता हूँ, हम अमन चाहते हैं। पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया का एक नारा है कि हर मजलूम हमारा है, साथ ही साथ दूसरा भी हमारा एक नारा है कि हमको छेड़ो मत, हमको छेड़ेंगे तो हम छोड़ेंगे नहीं। ये बात याद रखना। एक भी, एक भी मदरसा, एक भी मस्जिद, एक भी लाउड स्पीकर पर आपने हाथ लगाने की कोशिश की तो सबसे आगे जिस सब में पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया नजर आएगी।
मतीन मुंबई में प्रदर्शन कर रहा था, धार्मिक नारेबाजी की गई और मतीन ने धमकी दी। दरअसल मुंबई में मस्जिदों से लाउड स्पीकर हटाने के मामले पर PFI के इस नेता की धमकी वायरल हो गई है। भड़काऊ बयान का वीडियो वायरल होते ही पुलिस ने मतीन के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। अब आपको बताते हैं PFI की इस करतूत के बाद PFI पर बैन लग सकता है। सरकार के एजेंसियों के पास वो सबूत है जिसमें PFI माहौल बिगाड़ने की कोशिश करता रहा है। एक तरफ PFI के नेता खुलेआम जहरीला बयान दे रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर PFI सोशल मीडिया पर भी एक्टिव है। अब आपको बताते हैं PFI के खिलाफ सबूत कहाँ कहाँ है। चाहे राजस्थान का करौली हो या फिर कर्नाटक का हिजाब विवाद, जिसमें भी PFI का कनेक्शन है। रामनवमी के मौके पर मध्य प्रदेश के खरगोन में हुई हिंसा में PFI का नाम, दिल्ली के दंगे के साजिश में PFI का नाम और सी ए एन आर सी की हिंसा में भी PFI का नाम सामने आया था। अब आपको बताते हैं आखिर PFI बना कब था। दो हज़ार छह में PFI बनाया गया, जिसका उद्देश्य था मुसलमानों के मुद्दे को उठाने के लिए संगठन बनाया गया। तेईस राज्यों में इसका नेटवर्क भी फैला है और PFI की गतिविधियां ही अब सवालों के घेरे में है। ऐसे में अब सरकार इस सप्ताह ही PFI पर बैन लगा सकती है, जो देश में माहौल बिगाड़ने के लिए जानी जाती है, जिसका ताजा उदाहरण रामनवमी पर हिंसा और राजस्थान में करौली पर हिंसा है।